Dear students, welcome to this lecture of class plus one from the unit States of Matter. Last lecture के अंदर हमने आइडियल गैस इक्वेशन के बारे में डिस्कस किया था। ये एक ऐसी इक्वेशन है जो हमें simultaneous effect of pressure and temperature के बारे में बताती है वॉल्यूम ऑफ गैस के ऊपर। और हम मैथमेटिकली कह सकते हैं कि आइडियल गैस इक्वेशन क्या है, पीवी बराबर है एन आर टी के। इस लेक्चर के अंदर हम आइडियल गैस इक्वेशन से रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल प्रॉब्लम लेंगे। और फर्स्ट न्यूमेरिकल है 10 gram of oxygen were introduced into an evacuated vessel of 5 litre capacity maintained at 27 degree Celsius. Calculate the pressure of gas in atmosphere in the container. कोई भी न्यूमेरिकल जब हम सोल्व करते हैं तो सबसे पहले हम उसके अंदर गिवन लिखते हैं, फिर हम फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, फिर हम वैल्यू पुट करते हैं और फिर हम कैलकुलेशन करते हैं। तो देखो 5 लीटर कैपेसिटी बोला हुआ है तो मतलब जो वॉल्यूम है वो कितना है, 5 लीटर है। 10 ग्राम ऑफ ऑक्सीजन इंट्रोड्यूस की है उसने, मतलब जो गिवन मास है वो कितना है, 10 ग्राम है। और यहीं से हम देख सकते हैं कि ऑक्सीजन गैस के बारे में कह रहा है वो, और इसलिए जो मोलिकुलर मास है वो बता सकते हैं। मोलिकुलर मास कितना है, 32 है। ऑक्सीजन का मास 16 होता है। हमने ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के बारे में बताना है और 2 के बारे में हमने बताना है, तो 16 मल्टीप्लाइड बाय 2 32 हो जाएगा यहाँ से। और इन दोनों से हम नंबर ऑफ मोल कैलकुलेट कर सकते हैं। एन किसके बराबर होता है, small M by capital M के बराबर होता है, मतलब 10 बाई 32 मोल्स यहाँ से आ गई। टेम्परेचर उसने दिया हुआ है 27 डिग्री सेल्सियस, तो हमने क्या करना है, केल्विन में कन्वर्ट कर लेना है। 27 प्लस 273 हो जाएगा और 300 केल्विन हमारा टेम्परेचर आ जाएगा। देखो अगर हम वॉल्यूम को देखें तो वॉल्यूम लीटर में है, इसलिए हमने यहाँ पर आर की ऐसी वैल्यू लेनी है जो लीटर के अंदर हो। तो हम कह सकते हैं कि 0.0821 लीटर एटमॉस्फेरिक पर केल्विन पर मोल। और दूसरा टेम्परेचर को देखें तो टेम्परेचर भी यहाँ पर केल्विन में है और इसलिए आर की वैल्यू के अंदर भी केल्विन होना चाहिए।
अब हमने आइडियल गैस इक्वेशन अप्लाई की, पीवी बराबर है एन आर टी। हमने कैलकुलेट क्या करना है, प्रेशर ऑफ गैस कैलकुलेट करना है। तो हम वी को उठा के बराबर से इधर ले आएंगे, तब हम कह सकते हैं कि P किसके बराबर है, N R T by V के बराबर है। हम सभी की वैल्यू पुट करेंगे, यहाँ पर यूनिट्स को कैंसिल आउट कर लेते हैं। हम यहाँ पर मोल से यहाँ पर मोल कैंसिल हो जाएगा, पर मोल दिया हुआ है यहाँ पर, लीटर से लीटर कैंसिल हो जाएगा, पर केल्विन और केल्विन कैंसिल हो जाएगा यहाँ से, और फाइव से हम टेन को कैंसिल कर देंगे, टू आ जाएगा, और यहाँ से जीरो से जीरो को कैंसिल कर दिया जाएगा, थ्री से थर्टी को कैंसिल आउट कर देंगे, और जब हम two zero point zero eight two one और टेन को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ पर वन पॉइंट फाइव फोर एटमॉस्फेरिक। अब हम आइडियल गैस इक्वेशन से रिलेटेड नेक्स्ट न्यूमेरिकल ले रहे हैं। नेक्स्ट न्यूमेरिकल है हमारा eight gram of methane is placed in five litre container at twenty seven degree Celsius, find Boyle's constant. तो सबसे पहले हम यहाँ पर गिवन लिखते हैं, एट ग्राम ऑफ मैथेन है, मतलब गिवन मास है यहाँ पर, और स्मॉल एम किसके बराबर है, एट के बराबर है। मैथेन गैस दी हुई है तो इसका मोलिकुलर मास कैलकुलेट कर लेंगे। मैथेन का फॉर्मूला होता है सी एच फोर, कार्बन का मास ट्वेल्व होता है, हाइड्रोजन का मास वन होता है, तो चार हाइड्रोजन के एटम है यहाँ पर, तो ट्वेल्व प्लस फोर सिक्सटीन मास आ गया। आर की value zero point zero eight two one litre atmospheric पर केल्विन पर मोल लेंगे यहाँ पर, और जो टेम्परेचर है वो ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस दिया हुआ है, इसको केल्विन में कन्वर्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर जो आर है और के है दोनों के अंदर केल्विन आ गया। अब हम यहाँ पर बॉयल्स लॉ अप्लाई करेंगे। पीवी किसके बराबर है, बॉयल्स कांस्टेंट के बराबर है, और हम कह सकते हैं कि आइडियल गैस इक्वेशन के अकॉर्डिंग पीवी किसके बराबर है, एन आर टी के बराबर है, और एन किसके बराबर होता है, given mass by molecular mass के बराबर होता है, तो W by M R T हो गया। सभी की वैल्यू पुट करेंगे, डब्ल्यू कितना है, एट है, एम कितना है, सिक्सटीन है, और यहाँ से मोल कैलकुलेट कर लिए, इसलिए इसको मोल बोलेंगे। आर की वैल्यू पुट की zero point zero eight two one litre atmospheric पर केल्विन पर मोल, और टेम्परेचर थ्री हंड्रेड केल्विन है। <clears throat> मोल से पर मोल कैंसिल हो जाएगा, केल्विन से पर केल्विन कैंसिल हो जाएगा यहाँ पर, और 8 से 16 को कैंसिल कर देंगे हम, 2 से 300 को कैंसिल कर दिया जाएगा, और 0.0821 को 150 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तब हमारा आंसर आ जाएगा 12.315 लीटर एटमॉस्फेरिक। अब हम नेक्स्ट न्यूमेरिकल ले रहे हैं, calculate the molar volume of a gas at S T P. S T P का मतलब होता है स्टैंडर्ड टेम्परेचर प्रेशर कंडीशन, और ये कंडीशंस क्या होती हैं, प्रेशर 1 एटमॉस्फेरिक होता है, टेम्परेचर 273 केल्विन होगा, और एन कितना होगा, 1 मोल होगा। टेम्परेचर केल्विन में है तो आर की वैल्यू कितनी लेंगे, 0.0821 लीटर एटमॉस्फेरिक पर केल्विन पर मोल लेंगे। आइडियल गैस इक्वेशन हमने अप्लाई की, पीवी किसके बराबर है, एन आर टी के बराबर है। हमने कैलकुलेट क्या करना है, मोलर वॉल्यूम कैलकुलेट करना है, इसलिए वी किसके बराबर है, N R T by P के बराबर है। सभी की वैल्यू पुट करेंगे हम यहाँ पर, मोल और पर मोल कैंसिल हो जाएँगे, पर केल्विन और केल्विन कैंसिल हो जाएँगे, एटमॉस्फेरिक से एटमॉस्फेरिक कैंसिल हो जाएगा, 0.0821 और 273 को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 22.4 लीटर। अब हम नेक्स्ट न्यूमेरिकल ले रहे हैं जो एक इक्वेशन के ऊपर बेस्ड है। हमने डेंसिटी को मोलर मास से के साथ रिलेट किया था और उसी के ऊपर बेस्ड यहाँ पर न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है। तो m किसके बराबर है, D R T by P के बराबर है। फर्स्ट न्यूमेरिकल है कि what is the density of S O two gas at 27 degree Celsius and a 2 atmospheric pressure. तो सबसे पहले हम गिवन लिखते हैं, 2 एटमॉस्फेरिक प्रेशर दिया हुआ है तो P कितना हो गया, 2 एटमॉस्फेरिक। SO2 gas दी हुई है, यहाँ से मोलिकुलर मास लिख लेंगे, सल्फर का 32 होता है, ऑक्सीजन का 16 होता है, 16 को 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 32 और 32 64 ग्राम पर मोल हो गया। यहाँ से आर की वैल्यू 0.0821 लीटर एटमॉस्फेरिक पर केल्विन पर मोल लेंगे। टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस दिया हुआ है, इसको केल्विन के अंदर कन्वर्ट कर लेंगे। टी किसके बराबर है, 27 डिग्री सेल्सियस प्लस 273 और 300 केल्विन आ गया। हमने कैलकुलेट क्या करना है, डेंसिटी कैलकुलेट करनी है, तो डी किसके बराबर हो जाएगा, P M by R T के बराबर हो जाएगा। सभी की वैल्यू पुट करेंगे हम यहाँ पर।
एटमॉस्फेरिक से एटमॉस्फेरिक कैंसिल हो जाएगा, पर केल्विन और केल्विन कैंसिल हो जाएंगे, पर मोल और पर मोल यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा, और <clears throat> 2 से हम 300 को कैंसिल कर लेंगे, 150 आ जाएगा, 64 और सेवन वन फिफ्टी को कैंसिल कर लेंगे तो यहाँ पर 32 और 75 आ जाएगा। 0.0821 और 75 को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो 6.1575 आ जाएगा। जब 32 को 6.1575 से डिवाइड करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा यहाँ से 5.1969 ग्राम पर लीटर। Thank you.